नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GK Learning point पर। आज हम बात करने जा रहे हैं फुटबॉल की दुनिया के सबसे चमकदार सितारों में से एक kylian mbappe के बारे में, जिसने अपनी उम्र से बहुत आगे निकलकर फुटबॉल के इतिहास में अपना नाम दर्ज करा लिया है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस सफलता के पीछे उनकी यात्रा कितनी चुनौतीपूर्ण रही है? तो आइए जानते हैं उनकी जिंदगी की प्रेरक कहानी और कुछ अनसुने तथ्य जो शायद आप नहीं जानते होंगे। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को पूरा देखें। kylian mbappe का जन्म 20 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को पेरिस के उपनगर बॉन्डी में हुआ था। उनके पिता विल्फ्रेड mbappe खुद एक फुटबॉल कोच थे और उनकी मां फैजा लामारी पूर्व हैंडबॉल खिलाड़ी थीं। बचपन से ही mbappe को फुटबॉल से बहुत लगाव था। वह घंटों गेंद के साथ खेलता रहता था। किलियन की बचपन से ही गति अद्भुत थी और फुटबॉल के प्रति उनका जुनून देखते ही बनता था। वे केवल छह साल की उम्र में ही स्थानीय फुटबॉल क्लब एस बोंडी में शामिल हो गए थे। यहीं पर उनके पिता ने उन्हें प्रशिक्षित किया और उनकी प्रतिभा को तराशा। kylian mbappe की असली प्रतिभा जल्दी ही फुटबॉल जगत में पहचान में आई। केवल तेरह साल की उम्र में उन्हें फ्रांस की प्रसिद्ध फुटबॉल अकादमी क्लेयर फॉन्टेन में शामिल किया गया। यह वह जगह है जहां फ्रांस के कई महान फुटबॉलर्स ने ट्रेनिंग ली है। mbappe की रफ्तार, फुटबॉल पर नियंत्रण और खेल की समझ ने सभी को हैरान कर दिया। सन दो हज़ार पंद्रह में केवल सोलह साल की उम्र में किलियन ने एएस मोनाको के साथ अपना पेशेवर करियर शुरू किया। उन्होंने अपने पहले ही सीजन में शानदार प्रदर्शन किया और बहुत जल्दी ही फुटबॉल प्रेमियों की नजरों में आ गए। उन्होंने सत्रह साल की उम्र में ही मोनाको के लिए अपना पहला गोल किया और इस तरह से वे मोनाको के सबसे युवा गोल स्कोरर बने। साथ ही साथ वीडियो को लाइक भी कीजिए। kylian mbappe का नाम अब फुटबॉल की दुनिया में तेजी से फैल रहा था और उन्होंने कई बड़े क्लब्स का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया। दो हज़ार सत्रह में उन्होंने पेरिस सेंट जर्मेन यानी पीएसजी के साथ करार किया, जो फुटबॉल इतिहास के सबसे बड़े ट्रांसफर में से एक था। पीएसजी ने mbappe को एक सौ अस्सी मिलियन यूरो में साइन किया और इस प्रकार kylian mbappe फुटबॉल इतिहास के दूसरे सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए। पीएसजी में शामिल होने के बाद mbappe ने अपनी गति, गोल करने की क्षमता और जबरदस्त तकनीकी कौशल से पूरी दुनिया को अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया। वे केवल एक गोल स्कोरर ही नहीं बल्कि एक टीम प्लेयर भी हैं जो मैदान पर अपने साथियों को भी बेहतर बनाते हैं। दो हज़ार अठारह में क्लब लेवल पर सफलता के साथ साथ kylian mbappe ने खुद को विश्व फुटबॉल के महानतम खिलाड़ियों में स्थापित कर दिया। केवल उन्नीस साल की उम्र में उन्होंने फ्रांस की राष्ट्रीय टीम को फीफा विश्व कप दो हज़ार अठारह में जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई। खिलाड़ी के साथ साथ मैदान के बाहर mbappe एक बहुत ही शांत और मिलनसार इंसान है। वह अपने परिवार और दोस्तों से बहुत प्यार करते हैं। इसके अलावा वह कई सामाजिक कार्यों में भी सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। वैसे kylian mbappe के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके बताइए। kylian mbappe अभी बहुत युवा हैं और उनके पास फुटबॉल में बहुत कुछ हासिल करने की क्षमता है। वह फुटबॉल के इतिहास के सबसे महान खिलाड़ियों में से एक बन सकते हैं। kylian mbappe की कहानी हमें सिखाती है कि अगर हम मेहनत और लगन से काम करें तो हम अपनी मंजिल जरूर पा सकते हैं। mbappe एक प्रेरणा है, न केवल युवा फुटबॉल खिलाड़ियों के लिए बल्कि हर उस व्यक्ति के लिए जो अपने सपनों को पूरा करना चाहता है। आशा है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगली बार हम फिर मिलेंगे एक और रोमांचक विषय के साथ। तब तक के लिए अलविदा।